हेलो एवरीवन, क्लास 11 का एक सीरीज़ जो कि आपको चैप्टर वाइज चैप्टर्स और चैप्टर्स से रिलेटेड एक छोटे-छोटे आपको क्लासेस में मिल जाएंगे। आज हमने एक पहला सेशन स्टार्ट किया, first class of class 11th business study. और क्या होता है, चलिए स्टार्ट करते हैं पहले टॉपिक वाइज। टॉपिक में हमारा सबसे पहला जो चैप्टर है वो हमारा है Business. इसके इंट्रोडक्शंस पढ़ने हम लोग को। तो Business का इंट्रोडक्शन क्या है, Business होता है क्या है, किसको Business बोलते हैं हम लोग। देखिए इसमें कुछ ऐसे एक्टिविटीज जो कि अगर उसको मैच करती है तो समझ लीजिए कि भाई वो Business है। क्या क्या है भाई कि busy in production, buying and selling, busy in professional of law, treating patient, service factor, service in government office. तो कुछ ऐसे हमारे कॉन्सेप्ट ऑफ Business. देखिए Business को हम लोग एज अ इकोनॉमिक एक्टिविटीज मानते हैं। इकोनॉमिक एक्टिविटीज ऐसे एक्टिविटीज जिसका पर्पस होता है कि भाई मुझे पैसे क्या करने, अर्न करने, कमाने। तो इन सारे एक्टिविटीज कुछ ऐसे ये सारे एक्टिविटीज हैं जो कि हमको क्या करते हैं, ये, अ, इकोनॉमिक एक्टिविटीज, ये सारे क्या हैं हमारे इकोनॉमिक एक्टिविटीज हैं। और इन सारे इकोनॉमिक एक्टिविटीज से एक हमारे देश के जो ह्यूमन बींग्स हैं, पूरे धरती के ह्यूमन बींग्स हैं, वो अपना लिविंग अर्न करते हैं जिससे उनका जीवन यापन हो सके। ठीक है, तो इसमें हमारा नेक्स्ट है कि भाई हमने पूरे एक्टिविटीज़ को अगर हम लोग पूरे ह्यूमन के एक्टिविटीज़ को अगर हम लोग काउंट करें तो उसको दो कैटेगराइज किया गया है। पहला है भाई इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ और दूसरा है नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। पूरे ह्यूमन, एक मनुष्य पूरे लाइफ में दो एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं, या तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ करेगा या तो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ करेगा। एक एक करके हम लोग पीस, आ, इसको पढ़ेंगे। आ, सबसे पहले कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या होता है सर। तो economic activities, those activities whose main motive to earning profit, earning money. जहां भी आपको पैसे कमाने का बात आए विथ लीगल वे, ध्यान दीजिएगा लीगल वे, ऐसा नहीं कि आपने क्या किया कि चोरी कर लिया, डकैती कर लिया, आपने मर्डर कर दिया, आपने, आ, ड्रग्स, आ, सप्लाई किया, जो हमारे समाज के लिए अनफेयर है, इलीगल है, those activities not treated as economic activities. तो आपको ये ध्यान देना होगा कि पैसा कमाना है बट भाई हमारा क्या होना चाहिए, वो लीगल होना चाहिए। ठीक है, तभी हमारा क्या होगा, इकोनॉमिक एक्टिविटीज होगा।
इकोनॉमिक एक्टिविटीज को हमने थ्री टाइप्स में बांटा है भाई, Business, Profession और employment. ठीक है, तो इन तीनों को, यानी अगर एक ह्यूमन बींग से वो पैसे अर्न कर सकता है लीगल वे में तीन तरीके से, या तो Business करेगा, या तो Profession होगा, या तो employment होगा। ठीक है, तीनों को एक एक करके पढ़ेंगे। और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज क्या होते हैं सर? नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज को हम लोग देखो यहाँ पे हमने देखा, यहाँ पे हमने पूरे अच्छे से इसको किया है। तो हमने पहले भाई इकोनॉमिक एक्टिविटीज में Business हो गया, Profession हो गया और employment हो गया। नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज में जितने भी हमारे रिलीजियस चीजें हो गई और सोशल वर्क हो गया, मंदिर जाना, समाज सेवा करना, गुरुद्वारा में सेवा करना, चर्च जाना, मस्जिद जाना, एवरीथिंग्स, ये हमारा जहाँ पे हमें साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन मिलते हैं, कोई प्रॉफिट मोटिव नहीं होता है, उसको बोलते हैं हम लोग नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज। और पूरे लाइफ में एक ह्यूमन बींग्स ये दो ही तरह के एक्टिविटीज को क्या करता है, परफॉर्म करता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने एक एक करके पढ़ते हैं। चलिए, क्या होता है इकोनॉमिक एक्टिविटीज, क्या होता है नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज। यहाँ पे लिखा है कि भैया economic activities are those activities which is undertaken with the objective of earning money, यानी जिसका ऑब्जेक्टिव होता है अर्निंग मनी, लेकिन ध्यान दीजिएगा ये लीगल प्रैक्टिस होनी चाहिए और सोशल वेलफेयर होना चाहिए। यानी सिर्फ आप पैसे कमाने के लिए, सिर्फ पैसे कमाने के लिए नहीं, आपका लीगल, लीगल का मतलब समझ रहे हो, लीगल मेथड अपनाना होना, लीगली होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन द्वारा उसको मान्यता प्राप्त हो, कॉन्स्टिट्यूशन द्वारा उसको बाउंड न किया गया हो, ऐसे एक्टिविटीज आपको क्या करते हैं भाई, इकोनॉमिक एक्टिविटीज में ट्रीट किए जाते हैं। इसमें हमने तीन पढ़ा था भाई, Business, Profession, तो एक एक करके पढ़ते हैं। Business क्या होता है? Business भी हमारा इकोनॉमिक एक्टिविटीज होता है, जहां पे हम लोग क्या करते हैं, रेगुलर बेसिस पे प्रॉफिट अर्न करते हैं through the production and the sales of goods and services. आप क्या करते हो कि एक रेगुलर बेसिस पे गुड्स और सर्विस को परचेज करते हो, सेल करते हो, प्रोडक्शन यानी मैन्युफैक्चरिंग करते हो और उससे प्रॉफिट अर्न करते हो, तो उसको बोलते हैं हम लोग Business. जैसे कि हमने एग्जांपल ले लिया यहाँ पे कि आपने क्लोथ शॉप, ट्रांसपोर्ट कंपनी, ठीक है, इस तरह से आप क्या करते हो, कोई भी गुड्स को खरीदते हो, बेचते हो, मैन्युफैक्चर करते हो, all the activities come under the business. अब हमने बात किया भाई Profession क्या होता है, तो Profession आपने क्या करना है कि यहाँ पे आप सर्विस प्रोवाइड करते हो भाई, क्या करते हो, सर्विस प्रोवाइड करते हो, conducted by a person having some special knowledge and skill which is used to impartial to serve the different section of society. जैसे कि लीगल प्रैक्टिसेस के लिए आपने लॉयर कर लिया, एडवोकेट है, मेडिकल प्रैक्टिस के लिए डॉक्टर है, इंजीनियर है, जो कि सर्विस दे करके वो अपने लिविंग को अर्न करता है। यानी उसके पास एक पार्टिकुलर स्किल है, स्पेशलाइजेशन है, जिसको प्रोवाइड करके वो क्या करता है कि आपको सेटिस्फाइड करता है, आपके नीड्स एंड वांट्स को फुलफिल करता है और उसके बदले में क्या करता है, वो कुछ फीस चार्ज करता है जिससे उसकी अपनी लिविंग हो सके। अब बात करते हैं हम लोग नो employment. Employment भी सर एक तरफ से हमारा इकोनॉमिक एक्टिविटीज है और employment का मतलब होता है कि हम जब किसी दूसरे के लिए काम करें, किसी दूसरे के लिए काम करें और उसके बदले में हमें पैसे मिले, ठीक है। जैसे कि आप एज अ मैनेजर किसी फॉर्म में काम कर रहे हैं, एज अ सीईओ आप किसी फॉर्म में काम कर रहे हैं, तो आप वहाँ पे काम कर रहे हैं किसी के अंडर में और वहाँ पे आपको क्या होता है, रेमुनरेशन मिलते हैं, सैलरी एंड वेजेस मिलते हैं, ठीक है। आप इसको आ, लिखने का तरीका है तो लिख सकते हैं कि भाई क्या होता है, employment is a kind of contract under which one works for other is lieu of remuneration. एक कॉन्ट्रैक्ट होता है कि भाई हम आपके लिए काम करेंगे और उसके बदले में हमें कुछ क्या होगा, रेमुनरेशन मिलेगा। जैसे कि आप किसी फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफिस में काम कर रहे हैं, those all are treated as employment. And आपको पता है वही employment क्या है, employment हमारा इकोनॉमिक एक्टिविटीज है। कितने इकोनॉमिक एक्टिविटीज हैं? तीन, Business, profession और employment, ठीक है। आइए हम देखते हैं नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज क्या होती है। Non economic activities undertaken with the objective of generally psychological satisfaction, not for the profit motive. पैसे कमाने के लिए हम लोग ये काम नहीं करते। जैसे कि ओल्ड पर्सन देख रहे हो आप, यहाँ पे ओल्ड पर्सन को क्या कर रहा है कि भाई रोड क्रॉस करा रहा है। अब ये हमारा जो है ना साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन के लिए हम लोग करते हैं, not for the profit motive. आप मंदिर में चले गए, गुरुद्वारे चले गए, आप चर्च चले गए, किसी को दान दे दिए, तो ये सारे चीजें जो होती है ना वो किसके अंडर में आती है? ये आती है हमारे नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज, क्योंकि हम लोग अपने आत्मसंतुष्टि के लिए फॉर द साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन हम लोग सारे एक्टिविटीज को परफॉर्म करते हैं। अब हम लोग यहाँ पे एक एक करके पढ़ेंगे भाई Business क्या होता है, उसके डिफिनीशंस क्या होते हैं। मैंने ऑलरेडी आप लोगों ने पढ़ा, हम लोग पढ़े कि Business होता है क्या, जहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, परचेज, सेल, प्रोडक्शन करते हैं for the purpose of earning profit. ये हमारा रेगुलर बेसिस पे होना चाहिए, कंटिन्यूअसली बेसिस पे होना चाहिए, ठीक है। इसके कुछ हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, देखिए कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि मैच करते हैं। अगर कैरेक्टरिस्टिक्स मैच कर रहा है भाई तो कौन कौन से ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि Business को आइडेंटिफाई करते हैं कि ये सारी चीजें रहेंगी तो Business होगा, ठीक है। यानी इसको Business मान लिया जाएगा कि ये सारे कैरेक्टर्स अगर होंगे तो Business मान लिया जाएगा। जैसे कि हम लोग किसी चीज को एलिफेंट है, लायन है, किसी चीज को हम लोग क्या करते हैं उसे कैरेक्टर से मैच करते हैं कि भाई ये सारे कैरेक्टर्स होंगे तो हम उसको बोलेंगे भाई ये लायन है, ये सारे कैरेक्टर्स होंगे तो हम लोग बोलेंगे भाई ये क्या है, हाथी है, या जो भी चीज़ है। तो इसी तरह हम लोग कुछ कैरेक्टर्स होते हैं जो कि आइडेंटिफाई करता है कि Business होता है, भाई Business है।
सबसे पहले भाई एक हमारे पहले तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज होनी चाहिए, यानी उसका मोटिव होना चाहिए कि पैसा कमाना है ना, द मेन मोटिव। और कैसे कमाना है भाई, परचेज करना है, सेल करना है, एक्सचेंज करना है, मैन्युफैक्चर करना है। Exchange of goods and services, आपको पता है कि भाई जहां पे हम गुड्स और सर्विस का एक्सचेंज करते हैं for the purpose of earning profit, वो हमारा हो जाएगा Business. अब हमारा थर्ड पॉइंट क्या है? थर्ड पॉइंट है कि रेगुलर इन डीलिंग। ध्यान दीजिएगा, रेगुलर इन डीलिंग का मतलब होता है कि अगर आप सिर्फ एक दिन या कुछ समय के लिए करते हैं तो आपको Business ट्रीट नहीं किया जाएगा। एक पर्सन है, कुछ समय के लिए कुछ गया, उसके पास, आ, एक, आ, अचानक से कुछ चीजें आई, वो मार्केट में ले आके बेच दिया, उससे जो मिल गया वो चला गया, और रेगुलर बेसिस पे नहीं है, तो that's not treated as a business. वो रेगुलर डीलिंग होनी चाहिए, रेगुलर बेसिस पे होनी चाहिए, तब उसको रेगुलर आप क्या कर सकते हैं, उसको Business मानेंगे, ठीक है। तो ये ध्यान दीजिएगा। आप प्रॉफिट मोटिव होना चाहिए, नॉर्मल है, Business करेंगे तो प्रॉफिट मोटिव ही होगा, अगर प्रॉफिट मोटिव नहीं है तो उसको Business ट्रीट करेंगे नहीं। एलिमेंट्स ऑफ रिस्क, आपको पता है ना कि रिस्क, ये risk R equal to R, risk equal to reward, यानी कि अगर आप जहां पे रिस्क है नहीं तो Business नहीं है। रिस्क किस चीज का? रिस्क है लॉस का, रिस्क अनसर्टेन लॉस का ना, जहां पे अनसर्टेन लॉस हो सकते हैं समझो Business है, नहीं हो सकते जहां कंफर्म लॉस ही नहीं होगा, Business हो ही नहीं सकता, नेवर, ठीक है। अब अपने बात करें क्रिएशन ऑफ यूटिलिटी। यूटिलिटी का मतलब होता है कि भाई power to satisfied the human wants. आप वो गुड्स को बेच रहे हो जो किसी न किसी पर्सन के नीड्स एंड वांट्स को सेटिस्फाइड कर रहा है। अगर नहीं सेटिस्फाइड कर रहा है मतलब कि आप Business कर ही नहीं रहे हो। Every goods, every goods and service have the setting, satisfying power. हर एक गुड्स के पास ह्यूमन वांट्स नीड्स को फुलफिल करने की पावर होती है, और अगर है, है तो भाई मान लो कि, तो ये हमारे कुछ कैरेक्टर्स हैं, तो सिक्स कैरेक्टर्स हैं, आई थिंक इसको लिख सकते हैं आप। यहाँ पे कंज्यूमर सेटिस्फेक्शन सेम है, यूटिलिटी रहेगी तो कंज्यूमर सेटिस्फेक्शन होगा। आइए देखते हैं हम लोग थोड़ा सा डिफिनीशन Profession का। तो Profession क्या होता है भाई, इसके पास आपको आ, स्पेशल नॉलेज एंड स्किल होती है। ध्यान दीजिएगा, जहां भी स्पेशल नॉलेज एंड स्किल होगी मतलब कि वो Profession होगा। जहां भी स्पेशल नॉलेज एंड स्किल होगी तो इसका मतलब कि वो Profession होगा। जैसे कि डॉक्टर, इंजीनियर, लॉयर ना, ये सारे के पास स्पेसिफाइड स्पेशल फील्ड की नॉलेज होती है और उसके बदले में वो फीस चार्ज करता है, तो उसको बोलेंगे हम लोग। इसके हमारे बहुत सारे, अ, राइटर्स हैं जिन्होंने क्या किया कि Profession की डिफिनीशंस दिया हुआ है, यू कैन, अ, सी, बट आप ध्यान में रखिए कि have the simple special knowledge and skill, इतना चीज रहो तो भाई आप काम चल जाता है, ठीक है। और इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, तो क्या है भाई कि body of specialised knowledge and techniques होनी चाहिए, Formation method and acquiring the training and experience होना चाहिए भाई। आप ऐसे नहीं ना, कैसे उसको एक प्रोसेस है जहां पे आप ट्रेनिंग और एक्सपीरियंस लेकर के उस स्पेशलाइज्ड फील्ड के मास्टर बनते हैं। एंड रिप्रेजेंटेटिव professional एसोसिएशन, अब ध्यान दीजिएगा कि भाई के professional एसोसिएशन द्वारा आपको ऑथराइज किया गया है कि नहीं आप इस Profession के लिए लायक हैं, आपके पास नॉलेज है इस Profession के लिए। आप कोई भी डॉक्टर नहीं बन सकता, कोई भी इंजीनियर नहीं बन सकता। हैव सम स्पेशलाइज्ड, जो उसके पास डिग्री है वो किसके द्वारा प्रोवाइड किया गया भाई, professional एसोसिएशन के द्वारा प्रोवाइड किया गया। तो ये होना चाहिए, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कोड एंड कंडक्ट होता है भाई। कोड एंड कंडक्ट का मतलब होता है कि अगर आप रूल्स ना, जैसे कि एक डॉक्टर है, एक डॉक्टर, डॉक्टर को क्या होता है कि उसकी भाई बोलता है कि नहीं आपके पास क्या होनी चाहिए, एक वैल्यूज होनी चाहिए ना, एक ऑनेस्टी होनी चाहिए, इंटीग्रिटी होनी चाहिए, मॉरलिटी होनी चाहिए। अब देखिए वही चीज like law, medicals and chartered accountant have the already prescribed, सारे अपने एक जितने भी प्रोफेशंस होते हैं उनके एक अपने code and conduct, rules and regulations prescribe किया गया है कि भाई आपको ये सारी चीजें फॉलो करनी होगी। अगर आप फॉलो नहीं करते तो कभी-कभी देखते हो कि अब भाई आपका मैं, आ, रजिस्ट्रेशन हटवा दूंगा। आ, बहुत सारे लॉ में भी होता है, मेडिकल फील्ड में भी होता है, तो हर जगह अपना, ठीक है। तो कोड एंड कंडक्ट एंड यहाँ पे priority the service over the economic consideration, service motive होता है, आप यहाँ पे लिख सकते हैं सिर्फ डायरेक्ट सर्विस मोटिव। तो यहाँ पे प्रॉफिट मोटिव तो नहीं होता भाई, सर्विस मोटिव होता है। यहाँ पे सर्विस प्रोवाइड करना है और सर्विस प्रोवाइड करने के बाद मुझे जो पैसे मिलते हैं उसको हम लोग क्या बोलेंगे भाई, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारा employment, ए भाई थर्ड हमारा जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज है हमारे पूरे इकोनॉमी के अंदर, वो हमारा है क्या, वो हमारा है employment. Employment क्या होता है सर, यहाँ पे under which people work for other and receive the remuneration is lieu. तो आप ध्यान दीजिए कि आप किसी के अंडर में काम कर रहे हैं और उसके काम होने के बाद आप monthly remuneration, salary and wages receive कर रहे हैं ना, तो उसको बोलते हैं। जैसे कि आप जो भी सैलरी एंड वेजेस में आप कर रहे हैं, जैसे कि आपने क्या किया कि परमानेंट या टेम्पोररी या कैजुअल एम्प्लॉय कुछ भी हैं आप, ठीक है, मैनेजर हैं, सुपरवाइजर्स हैं, लेबर हैं, क्लर्क हैं, प्रोडक्ट, ठीक है। जब भी आप किसी के अंडर में काम कर रहे हैं for the purpose of receiving the remuneration, wages and salary के लिए काम कर रहे हैं, तो आप employment के अंडर में आ जाते हैं। क्लियर है? जैसे मान लीजिए कभी कभी बोलते हैं सर क्या डॉक्टर employment हो सकता है, क्या टीचर employment हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है सर।
अगर टीचर किसी स्कूल में पढ़ा रहा है, राइट, किसी कोचिंग सेंटर में पढ़ा रहा है, वहाँ पे वो क्या कर रहा है कि भाई मंथली उसको सैलरी एंड वेजेस रिसीव कर रहा है, मिल रहा है, तो भाई वो क्या होगा, तो वो employment ही होगा। डॉक्टर किसी हॉस्पिटल में सैलरी पे काम कर रहा है, इसका मतलब कि भाई डॉक्टर क्या होगा, employment होगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कैरेक्टरिस्टिक सर्विस टू अदर, दूसरे को क्या करते हैं, सर्विस प्रोवाइड करते हैं हम लोग। पर्सनल सर्विस होती है। हम मान लीजिए कि आप मैनेजर हैं, आप मैनेजर हैं किसी बैंक में और आपकी तबीयत खराब हो गई, तो क्या आप अपने बेटे को या अपने भाई को या अपनी वाइफ को भेज सकते हैं कि आ जाओ आज के काम तो चला ले? हाँ, नहीं कर सकते आप, बिल्कुल नहीं कर सकते। तो पर्सनल सर्विस होती है जिसके लिए काम दिया गया और सिर्फ वही काम को क्या कर सकता है, कर सकता है। तो इस बात को ध्यान दीजिएगा, पर्सनल सर्विस होती है। नेक्स्ट है एग्रीमेंट होता है, भाई आप एग्रीमेंट होता है टेम्पोररी कैजुअल, ठीक है। सर सर्वेंट, आप यहाँ पे आ, अपने master employee is servant of his master, ठीक है। वो जैसे ऑर्डर करेगा आपको उस ऑर्डर को फॉलो करना होगा, आप अपनी तानाशाही नहीं दिखा सकते। आपके बॉस होगा, आपका सीनियर होगा, आपका सुपीरियर होगा, और उस सुपीरियर के अंडर में अगर आप सबऑर्डिनेट हैं तो भाई आपको उसकी बात माननी होगी, ठीक है। तो एज अ सर्वेंट <laughs> नौकर ही मान लो खुद को, अगर employment हो तो मान ही लेते हैं, मान लेते हैं नहीं मान लो। नो नीड ऑफ कैपिटल, कोई जरूरत नहीं है, पढ़े लिखे हो चलो जाओ काम करो। नो रिस्क, कोई रिस्क नहीं है, काम करो, हम हर महीने सैलरी लो। नेचर ऑफ employment की बात करें तो ये हमारे प्राइवेट हो सकते हैं, गवर्नमेंट हो सकते हैं, ठीक है। इनके डिफरेंस आते हैं बार बार, जब भी जब भी जब भी जब भी आपके क्वेश्चंस, जब भी आपके क्वेश्चंस, जब भी आपके एग्जाम्स होते हैं तो इसके डिफरेंस आते हैं। और बहुत सारे बच्चे ने, मैंने देखा है बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, बहुत गलत, बहुत गलत, मतलब कुछ भी लिख देते हैं यार, कुछ भी कैसे हम कुछ भी लिख देंगे। आपको ध्यान दीजिए, देखिए किस तरीके से आपको डिफरेंस लिखना है। सबसे पहले कि भाई ऑन द बेसिस ऑफ आपको रहना चाहिए, ऑन द बेसिस ऑफ पे लिखना है। फिर उसके बाद जिसको डिफरेंस करो, आप क्लास टेंथ में नहीं पढ़ रहे हो या क्लास सिक्स सेवन्थ में नहीं पढ़ रहे हो कि आपने दो कॉलम बना दिया और जिसका बेसिस लिखना है आपने लिख दिया, बिल्कुल आप ऐसा नहीं करेंगे। आपको ऑन द बेसिस ऑफ पे ही लिखना होगा ताकि आपको अच्छे मार्क्स मिल सकें। तो ऑन द बेसिस ऑफ को ही आप क्या करेंगे, प्रायोरिटी देंगे। ध्यान दीजिएगा इस बात को। तो अगर कमेंसमेंट की बात करें तो इसमें हमारे आ, एक लीगल फॉर्मेलिटी होने के बाद ही इसको स्टार्ट किया जा सकता है। आपको सर्टिफिकेट मिलने के बाद जो भी आप इंस्टीट्यूट से कर रहे हैं, जब आपको सर्टिफाइड कर देगा कि नहीं यू आर एलिजिबल, आप उस काम को Profession को करने के लिए आप काबिल हो गए हैं, देन आप उसको क्या कर सकते हैं, काम स्टार्ट कर सकते हैं। एंड द नेक्स्ट है अपॉइंटमेंट लेटर मिलने के बाद, ठीक है।
नेचर ऑफ वर्क की बात करें तो यहाँ पे क्या करते हैं कि सर्विस बाइंग एंड सेलिंग करते हैं। यहाँ पे professional जो होते हैं क्या करते हैं, किसी सर्विस में सर्विस पर्सनल सर्विस देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे work allotted by the employer, employer क्या करते हैं according to the contract. Investment की अगर हम लोग बात करें तो इसमें भाई कैपिटल ह्यूज इन्वेस्टमेंट होता है, इसमें लिटिल कैपिटल रिक्वायरमेंट होती है, यहाँ पे नो कैपिटल रिक्वायरमेंट होता है employment के केस में। रिस्क की बात करें तो हाई रिस्क होता है, लो डिग्री रिस्क होता है और नो रिस्क होता है, ठीक है। क्वालिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ पे कोई भी क्वालिफिकेशंस की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, क्योंकि Business है, आपके पास कैपिटल है तो आप Business कर सकते हैं, नहीं है तो आप कितने भी क्वालिफाइड पर्सन है आपको Business नहीं होना, नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। और यहाँ पे भाई आपको स्पेशलाइज डिग्री जरूर चाहिए, क्वालिफिकेशंस एब्सोल्युटली नेसेसरी है कि भाई जिस फील्ड के हैं। यहाँ पे आपको education according to the job आपको जरूरत होती है, क्लर्क के लिए जा रहे हैं, मैनेजर के लिए जा रहे हैं, सीईओ के लिए जा रहे हैं, अकॉर्डिंग टू द जॉब आपको उसके, आ, रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपको क्वालिफिकेशंस की जरूरत होती है। ऑब्जेक्टिव की बात करें तो भाई इसका प्रॉफिट होता है, इसमें हमारा सर्विस करता है तो इसमें क्या करता है वो फीस लेता है, क्या करता है फीस लेता है, और इसमें वेजेज एंड सैलरी लेते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, ट्रांसफर इंटरेस्ट ये ट्रांसफर कर सकता है, ये ट्रांसफर नहीं कर सकते, ये भी कैन नॉट ट्रांसफर नहीं कर सकते। Test of efficiency profit earn करता है, क्वालिफाई, क्वालिटी ऑफ सर्विस से देता है, और ये dedication to job. Code and conduct की बात करते हैं, यहाँ पे कोई कोड एंड कंडक्ट की जरूरत नहीं होती है, यहाँ पे जरूरत होती है, और यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डिंग आपको कोड एंड कंडक्ट की रिक्वायरमेंट होती है, बाकी कुछ नहीं, बाकी सिंपल, ठीक है। तो ये हमारा हो गया, यहाँ से हमने क्या किया कि तीनों को पढ़ लिया। अब हमारा जो होता है objective of business, objective of business है वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम लोग ऑब्जेक्टिव ऑफ Business, ठीक है। आज हम लोग इतना ही।